स्क्रीन पर आपके सामने बहुत सारे राइटिंग वर्क शो हो रहे हैं। आपको सिर्फ राइटिंग का काम करके देना है। फ्रीलांस राइटर की कैटेगरी के अंदर आपको रिज्यूम राइटिंग का काम दिया जा रहा है, जो सिंपली आप कैनवा के थ्रू कर सकते हैं। लिखी लिखाई सीवी आपको वहां से मिल जाएगी, आपने जस्ट सबमिट करके पच्चीस डॉलर ले लेने हैं। इसके अलावा आप देखें आपके सामने रिसर्च राइटिंग वर्क शो हो रहा है। आपने वाटर टेक्नोलॉजी के ऊपर एक थीसिस लिख कर देनी है, जो कि सिंपली आप एआई के थ्रू लिख सकते हैं और इसके लिए आपको पाँच सौ डॉलर मिलेंगे, जो कि पाकिस्तानी करेंसी में एक लाख चालीस हजार रुपए बनते हैं। ये प्लेटफॉर्म ना तो फाइवर है, ना ही अपवर्क है, ना केवर्क है, ना ही फ्रीलांसर है, बल्कि मैं आज आपको एक ऐसी एप्लीकेशन की तरफ लेकर जाने वाली हूँ जहां पर आपको छोटी-छोटी बहुत सारी फ्रीलांसिंग की टास्क मिलती हैं। टास्क परफॉर्म करके मिनिमम कम से कम भी आपको चौंतीस डॉलर मिलते हैं, जो कि पाकिस्तानी करेंसी में तकरीबन दस हज़ार रुपये की अमाउंट बन जाती है। अब यहाँ पर टास्क किस तरह के होते हैं, आप लोगो बना सकते हैं। लोगो बनाने का काम बहुत ही सिंपल है। आपने सिंपली कैनवा पर जाना है, वहाँ पर आपको बने बनाए लोगो मिलते हैं, वहाँ से आपने लोगो लेना है। जो कंपनी आपको लोगो का नाम बता रही है, आपने वो नाम की एडिटिंग करनी है और सबमिट कर देना है। इसके अलावा यहाँ पर आपको राइटिंग का काम मिलता है। आपने सिंपली गूगल पर जाना है, एआई चैटबॉट को इस्तेमाल करना है, चैट जीपीटी के थ्रू आपने राइटिंग करके सबमिट करनी है। इसके अलावा आपको यहाँ पर थीसिस राइटिंग का काम मिलता है, जो कि आप गूगल स्कॉलर के थ्रू कर सकते हैं। गूगल स्कॉलर पर आपको हर टॉपिक पर बहुत ही अच्छे लिखे हुए थीसिस मिल जाते हैं। स्कॉलर से आपने थीसिस उठाने हैं, उसका प्लेजरिज्म चेक करना है, एआई डिटेक्शन चेक करनी है, उसके बाद आपने इस एप्लीकेशन पर जाकर सबमिट कर देना है और अपनी पेमेंट ले लेनी है। बहुत ही सिंपल सा काम है और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपसे कोई स्किल नहीं मांगा जाता, ना ही आपसे कोई एजुकेशन पूछी जाती है। अगर मैं बेनिफिट्स की बात करूँ तो ये एप्लीकेशन न्यूबीज को भी चांस दे रही है। न्यूबीज का मतलब है कि जो लोग बिल्कुल एंट्री लेवल पर हैं, जिनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, ये एप्लीकेशन उन लोगों को भी चांस दे रही है, उनको भी काम असाइन कर रही है ताकि वो भी यहाँ से अपनी अर्निंग शुरू कर सकें। इस एप्लीकेशन पर आपको कोई वेट नहीं करना पड़ता, बल्कि फर्स्ट डे से ही आपको काम असाइन होना स्टार्ट हो जाता है और आपकी अर्निंग शुरू हो जाती है। छोटे छोटे टास्क करके, छोटे छोटे काम करके आप यहाँ से बहुत अच्छे पैसे कमा सकते हैं। हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक एप्लीकेशन है। तो चलिए चलते हैं, बिना वक्त ज़ाया किए काम स्टार्ट करते हैं। एक बात ज़रूर कह दूं कि बहुत सारे लोग वीडियो को स्किप कर करके देखते हैं और फिर उन्हें एप्लीकेशन का नाम नहीं पता चलता, तो मैं उनके लिए ये कहना चाहती हूँ कि आप लोग वीडियो को एंड तक देखा करें, तभी आपको एप्लीकेशन का नाम पता चलेगा और आप सही तरह से उसे ओपन करके अपनी अर्निंग कर सकेंगे।
जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो आपके सामने दो पोर्टल आते हैं। पहला है हायर फ्रीलांसर और दूसरा है बिकम अ फ्रीलांसर। अब हम फ्रीलांसर को हायर करने नहीं आए, काम देने नहीं आए, बल्कि काम करने आए हैं, फ्रीलांसर का काम करने आए हैं। तो बिकम अ फ्रीलांसर के बटन पर हम क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर देखिए बहुत सारे काम आपको शो हो रहे हैं। यहाँ पर आपके सामने लोगो बनाने का काम आ रहा है, ट्रांसक्रिप्शन का काम आ रहा है। ट्रांसक्रिप्शन का मतलब होता है कि जो भी वॉइस के अंदर बोला गया है उसको आप रिटन फॉर्म में दें। लोगो बनाने का मतलब है कि आप कैनवा पर जाएं और कैनवा पर जाकर बने बनाए आपको लोगो मिल जाते हैं, थोड़ी बहुत एडिटिंग करें और आप उसको सबमिट कर दें। इसके आपको बीस डॉलर पच्चीस डॉलर मिल रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको प्रूफ रीडिंग और एडिटिंग का काम मिल रहा है।
एडिटिंग और प्रूफ रीडिंग का काम बहुत ही सिंपल है। दो दिन पहले की वीडियो में मैंने आप लोगों को ये काम सिखाया है। आपने सिंपली ग्रामरली को यूज़ करते हुए उसकी प्रूफ रीडिंग करनी है, उसकी एडिटिंग करनी है और उसके पैसे ले लेने हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको कॉपी राइटिंग, राइटिंग और थीसिस राइटिंग का काम भी मिल रहा है। काम करने के लिए आपने पहले एप्लीकेशन को ज्वाइन करना है। उसके लिए ज्वाइन के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपका नाम पूछा जा रहा है। यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपना एक्टिव ईमेल एड्रेस टाइप करेंगे। उसके बाद आप यहाँ से ज्वाइन के बटन पर क्लिक कर देंगे। अकाउंट क्रिएट करने के बाद अब ये आपसे कह रहे हैं कि आप अपनी ईमेल आईडी कंफर्म कीजिए। तो अब आप अपनी जीमेल पर जाएंगे और यहाँ पर आपके पास एक्टिवेट अकाउंट का ऑप्शन आ रहा होगा। इस पर आपने क्लिक करना है और गूगल के थ्रू आपने अपना अकाउंट एक्टिवेट करवा लेना है। अब आपके सामने दो पोर्टल्स आ रहे हैं, I am a buyer, I am a freelancer. आपने I am a freelancer के बटन पर क्लिक करना है तो आपकी रजिस्ट्रेशन कंफर्म हो जाएगी, अकाउंट आपका क्रिएट हो जाएगा और आपके सामने एप्लीकेशन इस तरह से ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर आपसे कह रहे हैं कि आपको आधा डॉलर का बोनस दिया गया है अगर आप सिर्फ एक सवाल का जवाब देते हैं कि आपको इस एप्लीकेशन के बारे में किस तरह पता चला। आपके पास नीचे बहुत सारे सोशल मीडिया अकाउंट्स का ऑप्शन आ रहा है। आपने यहाँ से किसी को भी चूज़ कर लेना है, लाइक आप फेसबुक को चूज़ कर सकते हैं कि फेसबुक के थ्रू मुझे पता चला। और यहाँ पर आप देखें सिर्फ एक आंसर देकर आपको पॉइंट फाइव डॉलर का बोनस मिल गया है। अब यहाँ पर आपके सामने क्लियरली मेंशन है average task price is thirty four dollar, यानी एक टास्क भी अगर आप करते हैं तो उसकी एवरेज प्राइस कम अज कम भी थर्टी फोर डॉलर होती है। एक टास्क कंप्लीट करके आपको चौंतीस डॉलर मिलते हैं। अब आपने यहाँ मेन्यू पर आ जाना है तो यहाँ पर आपके पास एक गिफ्ट का भी ऑप्शन आ रहा होता है। ये एफिलिएट के लिए है कि लाइक अगर आप अपने लिंक के थ्रू किसी को ज्वाइन करवाते हैं तो उसका आपको एफिलिएट कमीशन मिलेगा और एज अ गिफ्ट आपको उसका बोनस मिलेगा। अब हम यहाँ पर क्योंकि फ्रीलांसिंग करने के लिए आए हैं तो यहाँ से टास्क के ऑप्शन पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको बहुत सारी टास्क मिल रही हैं, जैसे कि मैंने आपको स्टार्ट में दिखाया था। राइट मास्टर थीसिस, आपने सिर्फ थीसिस लिख कर देना है। इस तरह से कॉपी राइटिंग का, कंटेंट राइटिंग का काम करके देना है और उसकी आपको डॉलर्स में पेमेंट मिलेगी। अब यहाँ पर काम लेने के लिए आपने एक टेस्ट परफॉर्म करना होता है, उसके बाद ही आपको काम मिलता है। आप बहुत सारे लोग टेस्ट के नाम से घबरा जाएंगे और भाग जाएंगे, लेकिन आपने बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, टेस्ट के नाम से बिल्कुल नहीं घबराना है। पहले भी मैं कई बार आप लोगों को टेस्ट परफॉर्म करके दिखा चुकी हूँ, आज भी मैं आपके सामने ही टेस्ट परफॉर्म करूंगी। सिर्फ तीन सवालों का आपने जवाब देना होता है, जिसका जवाब आपको गूगल पे मिल जाते हैं। अब यहाँ से आप टेक द टेस्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने तीन सवालात आ रहे हैं। आपने सवालों को पढ़ना भी नहीं है, इसकी भी ज़रूरत नहीं है। जस्ट यहाँ से आपने पहला सवाल कॉपी किया, अब आप गूगल पर आए और इस सवाल को आपने यहाँ पर पेस्ट कर दिया। अब जैसे ही आप सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा। अब सवाल इसने हमसे पूछा था कि डो जॉन की इंडस्ट्रियल एवरेज प्राइस कितनी थी, ओपनिंग प्राइस कितनी थी। तो यहाँ पर देखिए कि पहली ही वेबसाइट के अंदर इसका जवाब मौजूद है। अब यहाँ से पहली वाली वेबसाइट को हम ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देखिए कि इसका आंसर अवेलेबल है। यहाँ पर बता रहे हैं कि अप्रैल 2018 में डो जॉन की ओपनिंग प्राइस चौबीस हज़ार तीन सत्ताईस डॉलर थी। अब आपने यहाँ से पूरे आंसर को कॉपी नहीं करना है, जस्ट आपने सिर्फ इस वैल्यू को कॉपी कर लेना है और यहाँ पर मेंशन कर देना है। ये पूरी वैल्यू आपने यहाँ से कॉपी की, पॉइंट के बाद की वैल्यू भी आप यहाँ पर लाकर लिख देंगे। अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है। अब यहाँ पर आपको पढ़ने की या फिर गूगल की तरफ जाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर सिर्फ एक स्पेलिंग मिस्टेक है, इस सेंटेंस को आपने सही करके लिखना है। इसके अंदर सबसे पहले कैन नॉट की स्पेलिंग मिस्टेक है, C A N N A T लिखा है, एन ओ टी होता है। इसके अलावा यहाँ पर इंक्रीज की स्पेलिंग मिस्टेक है, तो यहाँ से आपने स्पेलिंग को सही किया और वापस दोबारा से पूरे सेंटेंस को एज इट इज़ उतार दिया। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री की बारी आ जाती है। अब यहाँ पर तीसरे सवाल के अंदर ये आपसे कह रहे हैं कि आपने स्क्रॉल करके नीचे की तरफ जाना है। यहाँ पर आपको रूल्स का ऑप्शन मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से हम नीचे आए और रूल्स पर क्लिक किया तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पेज हमारे सामने आ गया है। अब इस पेज पर हमें कुछ नहीं करना है, जस्ट सिंपली आपने ऊपर से इस लिंक को कॉपी करना है। ऊपर आपके पास इस पेज का लिंक आ रहा है, आपने यहाँ पर टैप करके रखना है और कॉपी लिंक पर क्लिक करके इस लिंक को यहाँ से कॉपी करना है और वापस से आकर आपने इस बार के अंदर इस लिंक को पेस्ट कर देना है। अब इसके साथ साथ ये आपसे कह रहे हैं कि लास्ट में आपने डेट मेंशन कर देनी है और जो फॉर्मेट आपको बताया है इसी के हिसाब से आपने करना है। सबसे पहले मंथ लिखना है, फिर डेट लिखनी है, उसके बाद ईयर मेंशन करना है स्लैश लगा लगा कर। तो इसी तरह से आप यहाँ पर डेट भी मेंशन कर देंगे। उसके बाद आपने नीचे दिए गए चेक के बटन पर क्लिक करना है तो आपका ये टेस्ट डन हो जाएगा। अब यहाँ पर एक्चुअली आपने इस टेस्ट को परफॉर्म करना है तीन दफ़ा, यानी एक दफ़ा आपने कर लिया, इसके बाद तीन दफ़ा आपने और करना है, टोटल फोर टाइम्स आपने इस टेस्ट को कंप्लीट करना है। उसके बाद आपको टास्क असाइन होना शुरू हो जाएंगी। यहाँ पर आपके सामने सारी ये टास्क आना स्टार्ट हो जाएंगी, आप टास्क परफॉर्म करेंगे और फ़ौरन अपनी पेमेंट रिसीव कर लेंगे। अब पेमेंट रिसीव करने के लिए आपके पास फाइनेंस का ऑप्शन आ रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपने अपना पेमेंट मेथड अटैच कर लेना है। अब पेमेंट मेथड्स कौन-कौन से हैं तो यहाँ पर देखें आपके सामने क्लियरली मेंशन है। अगर आप पाकिस्तान के बाहर से लाइक इंडिया वगैरह से मुझे देख रहे हैं तो पेपाल के थ्रू अपनी पेमेंट्स रिसीव कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मुझे पाकिस्तान से देख रहे हैं, पाकिस्तान से काम कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर बिटकॉइन के अंदर और थेटर के अंदर अपनी पेमेंट्स रिसीव कर सकते हैं। ये वो क्रिप्टो वॉलेट्स हैं जो आपको ईजिली बाइनेंस में मिल जाते हैं। बाइनेंस के अंदर जाएंगे, वहाँ से आप अपना बीटीसी का बिटकॉइन का एड्रेस कॉपी करेंगे या फिर थेटर का एड्रेस कॉपी करेंगे और एप्लीकेशन पर लाकर इसको पेस्ट कर देंगे और आपकी सारी पेमेंट्स आपके बाइनेंस के अकाउंट में आपको रिसीव हो जाएंगी और बाइनेंस के अमाउंट को आप इजी पैसा और जैज़ कैश के थ्रू विड्रॉ कर सकते हैं, जिसका पूरा प्रोसीजर मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में सिखा चुकी हूँ। अब एप्लीकेशन की तरफ आ जाते हैं तो बहुत सारे लोगों को इस एप्लीकेशन का नाम पता चल चुका होगा, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। आपने प्ले स्टोर पर आना है और यहाँ पर आप टाइप करेंगे इनसॉल्वो, करेक्ट स्पेलिंग लिखेंगे तो ये वाली एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी।
आपने सिंपली इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से या फिर ऐप स्टोर से इंस्टॉल कर लेना है। इसके साथ साथ इसकी वेबसाइट भी गूगल पर अवेलेबल है। अगर आप गूगल पर आकर इंस्टॉल वो लिखते हैं तो आपके सामने इसकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आप इस वेबसाइट के थ्रू भी काम कर सकते हैं। यहाँ पर अगेन आपको find a freelancer, become a freelancer दो पोर्टल मिलेंगे। आपने बिकम अ फ्रीलांसर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आप स्टार्ट अर्निंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपके पास ईमेल का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर अपने ईमेल एड्रेस देना है, अपना नेम टाइप करना है और ये पूरा प्रोसीजर कंप्लीट करना है जो अभी मैंने आपको सिखाया है। और आप यहाँ से डेली बेसिस पर पच्चीस डॉलर, तीस डॉलर ईजिली अर्न कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कोई वेट नहीं करना पड़ता, फ़ौरन ही आपको काम असाइन होना स्टार्ट हो जाता है और आपकी अर्निंग शुरू हो जाती है। आई होप आपको सारा काम अच्छी तरह से समझ आ गया होगा, सारी चीज़ें क्लियरली समझ आ गई होंगी। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। जाने से पहले वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए अर्निंग मेथड के साथ। टिल then grow yourself. अल्लाह हाफिज़।